नमस्कार दोस्तों, एक नई लर्निंग के साथ हाजिर हूँ और आज के इस स्टॉक स्पेसिफिक लर्निंग में एक न्यूली लिस्टेड कंपनी के ऊपर चर्चा करेंगे, जो कंपनी खास के कहती है कि हम सोलर सेक्टर में हमारी होल्डिंग्स। इसका नाम से ही पता चलता है कि शायद होल्डिंग कंपनी के तौर पे तो काम नहीं कर रही है। कंपनी का नाम है ACME solar holding limited. Recently IPO आया और आईपीओ में कंपनी की यदि कारोबार की तरफ देखेंगे तो सोलर सेक्टर से लेकर के चाहे वो wind solar wind hydro power हो या फिर विंड पावर हो, मतलब सिंपल सी बातों में समझें कि कंपनी का कारोबार जो है वो सोलर से भी है और जो ग्रीन एनर्जी सेक्टर है उसमें इनका कारोबार रहा है। कहते हैं कि ऑपरेशनल 1340 मेगावाट अभी तक इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन करने के काम करते हैं। अंडर कंस्ट्रक्शन जो कि कॉन्ट्रैक्टेड है वो करीब 3250 मेगावाट्स की बात कहती है और अंडर कंस्ट्रक्शन अवार्डेड जो इनके पास ऑर्डर अभी तक बुक देखा गया वो करीब सत्रह सत्रह सौ तीस मेगावाट की उन्होंने की इस की बात कर रखी। सस्टेनेबिलिटी में कंपनी कहती है कि believe the building of the better future की बात उन्होंने रखी है, जो कि हर हर कंपनी अपनी हैशटैग टैलेंट टैगलाइन के लिए चलाती है। इसके अलावा लाभ कहती है कंपनी को लेकर के जो ये जो वर्क प्लेस है वो भी कहती है कि हमारा अच्छी खासी वर्क प्लेस की बात हम कर रहे हैं, तो क्यों नहीं इस कंपनी को लेकर थोड़ा सा मार्केट के रिएक्शंस को समझें, जहां पे आखिर लिस्टिंग के टाइम पे हम लोगों ने देखा ये स्टॉक में करीब तेरह परसेंट की गिरावट आ गई। अब इनके पीछे क्या वजह था? एक तो मार्केट उस दिन लगातार गिरती थी, उस दिन दो कंपनी का लिस्टिंग हुआ था, एक था ये, दूसरा था जोमेटो, सॉरी जिसका नाम था स्विगी, इसका नाम था स्विगी। इंटरेस्ट लोगों का स्विगी की तरफ भाग रही थी, तो यहाँ पे लोगों का इंटरेस्ट तो धीरे धीरे आएगा, आ सकता है, जो कि अब इनका जो लॉस मेकिंग था वो धीरे धीरे क्या कर रही है, वो धीरे धीरे सेटअप करने के प्रयास में लगी हुई है, या तो निवेशकों का इंटरेस्ट धीरे धीरे आ रही है। फिलहाल यदि चर्चा की इसकी मुझे अच्छी बात ये लगी कंपनी को लेकर के, यदि हम इनकी आईपीओ प्राइस, आईपीओ साइज को लेकर देखें तो कंपनी करीब टोटल आईपीओ यदि उनतीस सौ करोड़ के लेके आई थी तो तेईस सौ पंचानवे करोड़ तो फ्रेश इशू लेके आई, अर्थात कंपनी के पास क्या हुआ, फ्रेश पैसा आया। रेस्ट पैसे की बात करेंगे तो ऑफर फॉर सेल में जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर थे उन्होंने अपनी बेचा, तो उनके लिए वो, वो उनके बुक्स में गया और ये इनके बुक्स में यहाँ पे देखी, जो कि फ्रेश इशू वाले प्राइस पैसे से कंपनी अपनी काम धंधा में कुछ पैसे लगाए। इसके अलावा की बात करें तो हमारे सामने ये दिखती है जो कंपनी का जो करंट सिचुएशन की प्राइस थी वो लगातार थोड़ी बहुत गिरती चलती और बॉटम के आसपास भी आई थी और क्या चलने के लिए तैयार होती है नहीं, क्योंकि दो दिन का बात है। इसकी फंडामेंटल स्ट्रेटजी को जरा समझते हैं।
जहाँ आर ओ ई और आर ओ सी की बात करें तो करीब नियरली पाँच परसेंट से आठ परसेंट की रिटर्न की बात करती है। कंपनी के पास कर्ज यदि देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा है। अब क्या ये पैसा जो लिया था वो उनतीस सौ करोड़ में, जो चौबीस सौ करोड़ की बात की, क्या उनको कर्ज पेमेंट करना था, था या कुछ अपने बिजनेस को एक्सपेंस एक्सपेंडिचर्स करने के लिए उन्होंने किया है, एक्सपेंसेस करने के लिए किया है। यदि करंट रेशियो के नंबर भी देखें तो टू पॉइंट जीरो फाइव का कहता है। प्रमोटर्स होल्डिंग तो अपनी तिरासी परसेंट की होल्डिंग दिखाती है, अच्छी बात है। और कंपेरिजन टू द इंडस्ट्रियल के पी से यदि आप अब इसको यदि कंपेयर करते हैं तो यहाँ पे अभी फिलहाल जो क्राउड की बात करेंगे स्टॉक में तो वो काफ़ी ज़्यादा है comparison to the industrial. Market का भी पंद्रह हज़ार करोड़ के आसपास की बात करती है। दो हज़ार पंद्रह में कंपनी बनी थी ACM solar holding in the renewable energies company को लेकर के इंडिया में profit portfolio of the solar wind had hybrid and the form with the dispatchable renewable energy के लिए इनका कामकाज रहा है। एनएससी बीएसई दोनों जगह लिस्टेड हुआ था, लोग लगातार गिरती नजर आई थी, अब जाकर इसमें एक नई जगह पे क्रिएट करती हुई प्रयास कर रही है। अब इनकी फंडामेंटल स्ट्रेटजी को यदि हम समझें तो शायद इनके लिए हमें जाना पड़ेगा इनकी फाइनेंशियल सिचुएशन में। और दोस्तों हम यहाँ पे कहते हैं अब जो स्टडी करते हैं उसका मेन पर्पस होता है रिस्क एनालिसिस करना। तो आखिर किसी कंपनी को लेकर के कितनी रिस्क बनती है उनकी बिजनेस से और उसी की स्टॉक परफॉर्मेंस में कितनी रिस्क टू रिटर्न बनती है, क्योंकि on the basis of result को लेकर। तो रिजल्ट पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो कंपनी का जो कारोबार रहा वो यहाँ पे दिखाती है कि तेईस के अकॉर्डिंग चौबीस में थोड़ा सा क्या रही, गिरावट देखने को मिला सेल्स को लेकर के। उसी के अकॉर्डिंग यदि ऑपरेशन ऑपरेटिंग प्रॉफिट को देखें तो उसमें कोई बड़ी मूवमेंट नहीं थी, नियर अबाउट तो आसपास ही रही थी। यदि एक परसेंट बढ़ भी जाता तो क्या फर्क पड़ जाता है, या एक परसेंट गिर भी जाता तो वही ज़्यादा फर्क पड़ता नहीं। लेकिन जैसे प्रॉफिट की चर्चा करते हैं तो प्रॉफिट को लेकर के काफ़ी ज़्यादा गैप आ जाता है। जहाँ पे प्रॉफिट बिरासी करोड़ की टर्न की बात कर रही थी, वहाँ पे प्रॉफिट केवल एक डेढ़ करोड़ के आसपास रह जाती है। इसमें ऐसा कौन सा ऐसा चीज हो गया? तो सबसे पहले देखा गया कि इनके पास अदर सोर्स ऑफ इनकम, इसको भी देखा गया जो कि कई बार कम ज़्यादा कई बार होती रहती है, जबकि इंटरेस्ट की बढ़े लगातार बनी हुई थी और उसमें कोई कमी नहीं है, जिसकी वजह से जो प्रॉफिटेबिलिटी पार्ट थी उसमें काफ़ी ज़्यादा गिरावट थी, क्योंकि सेल्स भी पार्ट ऊपर से क्या थी, कंपेरिजन टू गिरावट थी। यदि ईयरली ग्रोथ की तरफ देखें, अब इसका सितंबर का जब डेटा आएगा सामने तो कुछ और एक्सपेक्टेशन के साथ आएगा कि आखिर इसमें क्या होना है और मार्केट की मूड किस तरफ से जाने की प्रयास में।
यदि पिछले चार सालों के डेटा को देखें तो शायद ये लगता है कि यहाँ पे ट्रेंडिंग जो था वो गिरती थी और लगातार गिरती गिरती दोबारा थोड़ा सा सस्टेन करने के प्रयास में था, जबकि ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी जो था वो लगातार सेम रेंज में चला था, एक बार चली थी एक बार गिरती थी, ऐसा ही आंकड़ा कहती है। जबकि अदर सोर्स ऑफ इनकम भी इनके पास अच्छा खासा रहा। प्रॉफिट के पार्ट जो देखने को मिले, जो कंपनी पहले अच्छी खासी करने के बाद भी इनके पास प्रॉफिटेबिलिटी नहीं बनती थी, उसके पीछे कारण था कि इन्होंने काफ़ी ज़्यादा लोन लिया होगा, इंटरेस्ट के पार्ट की बर्डन की बर्डन होगा, जिसकी वजह से ऐसा नहीं देखने को मिलता होगा। और यहाँ पे देखने को मिला जो कंपनी के पास करीब छः सौ अंठानवे करोड़ की प्रॉफिट वो कर दिए, जो कि एक बड़ी हलचल थी मार्केट में। गली मार्केट के गलियारे में काफ़ी ज़्यादा हलचल रही, छः सौ सात सौ करोड़ के आसपास प्रॉफिटेबिलिटी बुक करती है। यदि रिस्क इम्पैक्ट को देखेंगे तो रिस्क को लेकर थोड़ा सा ज़्यादा ही कह देती है। एक सौ सोलह दिन के मतलब चार महीने के टाइम फ्रेम की बात कर रही है। इस चार महीने के टाइम फ्रेम में यदि हम इनको कर्ज वाले सिचुएशन को देखें तो कंपनी के पास कर्ज बहुत ज़्यादा रहा कंपेरिजन टू द इक्विटीज़ को लेकर के। सोचने वाली बात है, एक सौ चार करोड़ का इक्विटी है और करीब करीब नौ हज़ार करोड़ के आसपास की कंपनी ने कर्ज लेकर रखा है। कर्ज को एक सवाल और आता है, कर्ज को आखिर क्या करती है, यूटिलाइजेशन क्या होती है? कर्ज की यूटिलाइजेशन में देखा जाता है कि क्या कंपनी अपने एंजॉयमेंट के लिए यूज़ कर रही है, मैनेजमेंट अपने एंजॉयमेंट के लिए यूज़ कर रही है, या उसको एक सदुपयोग के लिए ले जा रही है, जहाँ पे फिक्स एसेट्स की बात उन्होंने कुछ खरीदी होगी, वर्किंग प्रोग्रेस में लगा होगा, या कुछ उन्होंने प्रोडक्टिविटीज़ को लेकर के किया होगा, या इन्वेस्टमेंट में उन्होंने कुछ ऐसा प्लान किया होगा। तो यहाँ पे देखा कि कंपनी के पास क्या अच्छी खासी पड़ी थी। जो ट्रेड रिसीवेबल पार्ट था वो भी करीब चार सौ इक्कीस करोड़ के आंकड़ा को दिखाती है। और उसके अकॉर्डिंग देखें तो जो जून चौबीस का डेटा आया आ, उसमें यदि इनकी इन पार्टों को देखें तो तीन सौ नौ करोड़ के टर्नओवर पे जो लास्ट डेटा था वो चार सौ कुछ करोड़ के आसपास की क्या थी, उधार पड़ी थी। और इनके यदि इनके ईयरली ग्रोथ की तरफ देखें तो तेरह सौ करोड़ के हिसाब से तेरह सौ उन्नीस करोड़ में चार सौ समथिंग का यदि डेटर्स पड़ा था तो तब भी कंपनी छह सौ करोड़ से ज़्यादा की प्रॉफिट बुक कर चुकी है। मतलब हाथ में इनके पास तीन सौ करोड़ तो आ चुका है, अर्थात इनके पास क्या है, फंड फ्लो जो है वो काफी बेटर रहा है। जबकि इनके यदि आप कैश फ्लो को देखें तो कैश फ्लो नेगेटिव इंपैक्ट डालता है, लेकिन फंड फ्लो तो आ चुका क्योंकि जो प्रॉफिटेबिलिटी पार्ट था वो काफी हद तक इनके हाथों में निकल के आया। दूसरी तरफ देखेंगे यदि शेयर होल्डिंग पैटर्न को, तो शेयर होल्डिंग पैटर्न हमारे सामने ये दिखता है कि अच्छा कंपनी में जो पोजीशन था वो एफ I D I ने भी अच्छा खासी पोजीशन लिया था। और एक इंटरेस्ट और होता है कि मार्केट में जो आखिर कंपनी में एफ आई कौन, डी आई कौन सी है, तो डी आई का कोई ऐसा जिक्र नहीं करता। दो लाख से ज़्यादा निवेशक इस कंपनी में इन्वेस्टेड थे एज अ शेयर होल्डर के तौर पे यहाँ पे देखने को मिला था। अभी तक कंपनी की अच्छी बात है तो अभी एक दिन का ट्रेडिंग के साथ साथ में कोई बड़ी सी डील नहीं हुई। इन्होंने बिकवाली किसने किया, मॉर्गन स्टैनली ने बिकवाली किया। देखिए ये एक क्या है, ये मार्केट में आई थी पहले अपनी पोजीशन को लेकर, पोजीशन को लेकर के आई थी और उन्होंने किया क्या, सेल किया, अर्थात 31 लाख शेयर को इन्होंने क्या किया, बिकवाली किया, जिसकी वजह से क्या हुआ, सेम टाइम पे मार्केट में क्या हुआ, डिप हो गया और दोबारा कोई ना कोई खरीदने वाला बैठा होगा, क्योंकि सेम टाइम पे यदि मार्केट क्रैश कर रहा हो, चाहे प्रॉफिट बुक कर रहा हो चाहे प्रॉफिट ही बनाने के प्रयास में हो, दोनों तरफ से मार्केट में खरीदार बैठे रहते हैं, तभी तो मार्केट चलती है। इसके साथ साथ यदि हम इनकी फंडामेंटल स्ट्रेटजी की तरफ देखें तो और कुछ इंपैक्ट के साथ यदि सेल्स को पार्ट को देखें तो यहाँ पे सेल्स में बहुत बड़ी हलचल नहीं थी, लेकिन प्रॉफिट को लेकर काफ़ी बेटर परफॉर्मेंस उन्होंने कहा था, जो हमारे पास प्रॉफिटेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा बेटर रही है। कंपेरिजन टू द पीयर्स में देखें तो कंपनी शायद ऐसा देखते हैं को मिलती है कि कंपनी क्या कंस्ट्रक्शन करती है या इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का काम, वहाँ पे कहती है कि सोलर एनर्जी का काम है। इनके पास प्रोजेक्ट की बात करती है और इन्होंने मेगावाट शायद प्रोजेक्टेड काम किया है जो बनाने में सहायता कर, ये जनरेशन का कामकाज नहीं करती। क्या नहीं करती है, पावर जनरेशन का काम नहीं करती है, पावर जनरेशन करने के लिए सिस्टम्स में बनाने का कामकाज करती है, जैसे लार्सन टुब्रो, टेक्नो टेक्नो एसीएम्स जैसे कंपनी भी इसमें शामिल हुआ है। स्टार्लिंग एंड विल्सन जो कि जियो रिलायंस की कंपनी रही है, वी ए टेक्नो एक वेगन्स जैसे कंपनी भी शामिल है। और ये भी सभी कंपनियों में आज भी देखें तो सबसे ज़्यादा किसी कंपनी में लोगों का इंटरेस्ट है तो ये है। और ऐसा इंटरेस्ट की बात है जो मार्केट में कंपेयरिंग टू द चाहे डेट्स को लेकर काफ़ी ज़्यादा डैमेज करता है, इन कंपनी ने काफ़ी ज़्यादा डेट्स लेकर रखा है। और इसके उन पहलुओं की तरफ देखें जहाँ पे कंपनी ने करीब जो 2400 करोड़ का फंड लिया था उसका यूटिलाइजेशन कहाँ करेगी वो सवाल है। और साथ में इनका बहुत बड़ा मार्केट में क्या हुआ, लोग लेने नहीं आए थे इसलिए मार्केट में क्या हुआ, उसने ट्रेंडिंग नहीं था। ट्रेंडिंग किसको लेकर नहीं था, मार्केट में खरीदने को लेकर के। क्यों नहीं था, क्योंकि उसी सेम टाइम पे स्विगी भी चल रहा था, तो लोगों के मन में स्विगी बैठा बैठा था और यहाँ पे कंस्ट्रक्शन की कंपनियों में इसका नाम शामिल नहीं हुआ था। कंक्लूजन की तरफ कुछ अच्छी बातें कहती है, कुछ अच्छी बातें नहीं भी कहती है। और इन सब पहलुओं की तरफ दोस्तों एक सिंपल सी गोल्डन रूल को हम लोग डिस्कस करेंगे। और गोल्डन रूल कहता है यदि हम इनकी प्रयासों को देखें तो शायद ये लगता है कि अच्छा यहाँ तो मार्केट में पिछले पाँच दिन में लगातार गिरावट होगी, करीब दो परसेंट से ज़्यादा गिरावट रही है। और इसमें क्या कहते हैं गिरावट के संकेत में, गिरावट के संकेत में जहां मॉर्गन स्टैनली ने अपनी बिकवाली किया, क्यों बिकवाली किया, उनको लिस्टिंग प्राइस में से नुकसान हो गया, तो उन्होंने सोचा कि चलो बेच, पहले पहले पे बेच दो बाद में खरीद लेंगे। ऐसा भी हो सकता है क्योंकि बड़े ट्रेडर ऐसा करते हैं। ये प्रॉफिट बुकिंग जो है ना, वो प्रॉफिट बुकिंग ही सब कुछ है, जिसको आप मार्केट क्रैश कहते हैं। क्योंकि यहाँ भी कोई बेचने वाला था, यहाँ भी कोई खरीदने वाला बैठा, यहाँ भी कोई बेचने वाला बैठा।
सवाल है जहां पे एंटर करते हैं उसको न्यूट्रल मानते हैं और एक स्टे की टाइमलाइन के साथ साथ यदि नीचे जाती है तो रिस्क फैक्टर को देखते हैं और रिस्क फैक्टर में खुद की फाइनेंशियल रिस्क पोजीशन कितनी कहती है और चार्ट की ट्रेंड कहाँ तक जाती है, जिसको हम कहते हैं सपोर्टिंग लेवल, वहां तक कहाँ तक जाती है। और यदि प्रॉफिट दिखती है near about system, near about the resistance के आसपास या उससे ज़्यादा जो मार्केट की चाहत है उसके हिसाब से क्या है, प्रॉफिट को हमेशा बुक करती रहे, को बांध के घर लेके आना चाहिए, अदरवाइज प्रॉफिट हमारे हाथों से निकल जाता है और रिस्क को मिनिमाइज भी नहीं कर पाते हैं। कई बार तो रिस्क को भी ये भी देखा जाता है कि रिस्क जो है वो देखते देखते काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, फिर काफ़ी कम भी हो जाता है। तो इसमें प्रयासों को देखना चाहिए, अपनी खुद की प्लानिंग को देखना चाहिए। फंडामेंटली में अभी तक ठीक ठाक देखने को लग रही है, यदि कारोबार करती रही, सितंबर का रिजल्ट आता है तो शायद कुछ बेटर रिटर्न रिजल्ट के साथ साथ बेटर रिवार्ड भी मिलने की चांसेस बनती है, मिल सकती है। मिलेंगे दोस्तों कुछ नई कंपनी के साथ, न्यू Study के साथ। तब तक के लिए हमारे साइड से कोई भी कंपनी और स्टॉक को लेकर ट्रेडिंग और एडवाइजरी के बाद बिल्कुल शामिल नहीं है। Only as learning point of view से हम लेके आते हैं। यदि आपको इस वीडियोस में अच्छा लगा हो तो आप इसको लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए be careful, be aware in the market, otherwise आपके पैसे, आपके रिस्क और कोई बुरा के ले जाता।